राजिस्थान के अट्रू निवासी एक व्यक्ति ने मंगलवार सुबह चार बजे खुद पर पैट्रोल जड़कर राग लगा ली चीक पुकार सुनकर आसपास के लोग उठकर तुरंथ दौर पड़े गंभीर रूप से जुल से व्यक्ति को इलाज के लिए एस्पिताल पहुँचाया जहां उसकी हालत गंभीर होने पर कोटा रेफर कर दिया कोटा में इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई अट्रू सी आई राम गिलास ने बताया कि अट्रू के गायतरी नगर निवासी मोहन लाल पच्पन वर्षिय पुत्रो गोपी लाल एरवाल घर पर अकेला था इस दौरान परिजन पड़ोस में किसी शादी कारिक्रब में गए हुए थे इस दौरान व्यक्ती ने मंगलवार सुबह घर पर ही पैट्रोल छिड़क कर खुद को आग लगा ली चेकपुकार मचने पर आसपास के लोग और परिजन मौखे पर पहुँचे और आग बुझाई इसके बाद जुल से हुए व्यक्ती को परिजन अस्पतार लेकर गए चकार उसकी हालत गंभीर होने पर कोटा रेफर कर दिया गया तो सुबह तीन बज़े लगा लिया आगए काई से लगाई रागए कोई परिशान नहीं थी परिशन नहीं कुछ में थी बल्डामपूर पुलिस अधिक्षक श्री केशव कुमार दुआरा अपराधियों पर अंकुछ लगाए जाने ही तू चलाए जा रहे अभ्यान के क्रम में अपर पुलिस अधिक्षक नम्रता श्री वास्तव अच्छेत्रा दिकारी उत्रोला उदेराज सिंग के पर रिवेक्षण में तथा प्रभारी निरिक्षक उत्रोला संजे कुमार दुबई के नेतरत्व में पंजिकरत प्रकाश में आए वांचित अभियुक्तगर राजेश कुमार जायसवाल पुत्र सुर्गिय बाबूलाल जायसवाल अलिंद पांडे और फुहनी पांडे पुत्र विनोद कुमार पांडे संदीब गुपता पुत्र रामदीब गुपता को मधपुर पुलिया के पास से गरिफतार किया गया अब इस वर्ष उत्रॉला खाना चेत्र में एक यूट की घटना कारित हुई थी जिसमें अरजन कुमार सोनी है ये दुकान चलाते हैं सहरिया को बाजार में ये अपने बेटे के साथ वापिस रॉट रहते और मैनहा नहरिया के पास में मोटर सा इस घटना में तीन सो बानवे पान सो चेका अभियोग पंजिकरित था था थाना उत्रॉला में और आज इसका सफल अनापरन किया गया है आज इस्थान के बाना पुलिस मुख्याले द्वारा भिक्ष्या वृति उन्मूलन हेतु चला जा रहे विशेश अभ्यान उमंग व के नाम से एक विशेश अभ्यान चलाया गया है अभ्यान की सफलता को द्रश्टिकत रखते हुए अभ्यान संचालत किये जाने का निर्णा लिया गया है अभ्यान को सफल बनाने हेतु जीनेंदर कुमार जैन अतिरिक्त पुलिस अधिक्षक बारा के नेतरत में अखिलेश पाथी पुलिस निर्ख्षक वा दूर दर्शिता त्यागी मानव तसकरी विरोध प्रकोष्ट जिला बारवा सी डब्यू सी चाइल्ड लाइन आर पी एफ और समस्त थाना स्टाफ वबल गल्यान अधिकारी की कार्याले के कार्याले के सभागार में मीटिंग आयुजित की जिसमें नाबालिक बच्चों द्वारा भिक्षा वृति के उन्मूलन हेदू विशेश टीमों का गठन किया गया एवं अभियान को किस तरह से सफल बनाना है उसके संबंद में निर्देश भी दिये गए रागोगर नगरपालिका के अंतरगत आने वाले गाउं विजयपूर में राजस्थान जाने वाली सड़क के स्टेट हाईवे की पुलिया पिछले एक महीने से तूटी पड़ी हुई है लोगों का कहना है कि सियावा गमन बुरी तरह से बादित हो रहा है इस पुलिया को त समस्य यह कि घ्रमेने इस पूजा फूटा हुआ है इस ट्रेट आई भी है इस ट्रेट आई वी कहां से कहां जा रही है आपकी जैडा इस ताने इंपी से इस च्ट्राइवे जुडा है और कितने दिन से पड़ा हुए यह काम आपका तेर महीने वह चुका है इसका टेंडर सामान नमागने के बाद भी इस पर कोई कारवाई नहीं हो रहा है ना काम कर पा रहे हैं पंद्रवी दिन हो चुके हैं इस पर पूरी परिशान हो रहे हैं जाम के गाजगन जनपत की सोरों कोटवाली इलाके में एक मकान का लेंटर भरभरा कर गिर गया जिसके नीचे सो रही एक वरद महिला की मलबे में दब कर मौत हो गए पुलिस ने मिलतक महिला के शब को कब्जे मे लेकर पोस्ट मादम के लिए भेज दिया गटना बीती सोमवार और मंगलवार की मधिरात्री के बाद की है बताया जा रहा है सोरोगोत वाली छेतर के रफात पुर गाउं में सुमवार और मंगलवार की मधिरातरी के बाद दो बजे लगभग थम थम कर हो रही बारिश से एक पुराने मकान का लेंटर भर भरा कर गिर पड़ा मकान में सो रही अकेली महिला 68 वर्षे सूरजा देवी पतनी नेतरा मलवे में तब गई जब की महिला का बेटा दशरत मापूना गिरी के दर्शन के ले गया हुआ था उधर तेज धमाके की आवास सुनकर आसपास के लोग घटना स्थल पर पहुँच गए और मलवा हटा कर महिला सूरजा को बाहर निकाल लिया गया लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी और महिला की मौत हो गई घटना की खबर मिलते ही पुलिस भी मौके पर पहुँच गई पुलिस ने पंच्यायद नामा भरकर शब को पोस्ट मादम के लिए भेश जिया है राजिस्थान समाज कल्यारपूर की अध्यक्ष एवं महगाई राहत शिवीर की प्रभारी अर्चना शर्मा ने सांगोध पहुँच कर यहां कुंदनपुर रोड एवं पंच्यायद समिती परिसर में चल रहे महगाई राहत शिवीर की व्यवस्थाओं का वलोकन किया पहले ग्राम बालू हेडा में भी चल रहे महगाई राहत शिवीर की प्रभारी श्रीमती अर्चना शर्मा ने अवलोकन किया ब्लॉक कॉंग्रेस अध्यक्षा पूजा सिंग एवं पूर्व ब्लॉक कॉंग्रेस अध्यक्ष मनोज सुवाल का पूर्व नगर अध्यक्ष एवं पार्शा दिलाजे इंद्र गहलोत रहे कोटा जिले से जुड़ी महिला एवं बालविकास परियोजनाओं में सरकार ने बच्चों के बैठने के लिए कुरसी वा टेबल तो भेश दी परन्तु उनको भवन में रखने के जगह पर्यापत नहीं है ऐसे में चोटे कमरे में एक तरफ पोशा हा तो दूसरी तरफ टेबल कुरसी लगी होने से बच्चों को बैठने तक की जगह नहीं रहती जबकि सरकार ने अधिकांश भवन विहीन आंगनबाडी को स्कूल में संचालित कर रखा है परन्तु स्कूल में भी पर्यापत जगह नहीं होने से नहीं मजबूरी में छोटे से कमरे में आंगनबाडी संचालित करनी पड़ रही है राजिस्तान के बारा जिले के कजबा थाना छेतर के टाना अहिरान में यादव समाज का सामुह एक विवाह सम्मेलन आयुचित किया गया जिसमें 58 जोडे परिने सूत्र में बने सुबैसे राद तक सम्मेलन इस्थाल पर बड़ी संख्या में महमानों की आवाज जाही से चहल पहल रही इस दोरान सुरगे वरिष्ट भाजपा नेता बदरी प्रिसाद जैन की याद में टाड़ा अहिरान में यादव समाज के विवाह समारों में उनके पुत्र नूतन जैन नरेश जैन दिनेश जैन ने परिवार सहित पहुँचकर वरवधों को उपहर सुरूप आशिरवाद देकर प्रदान किया पूर्व विधायक ललित मीडा भी पहुचे और वरवधों को आशिरवाद दिया साथी समाज सेवी आदर्श ने भी वरवधों को आशिरवाद दिया इस दोरान पुलिस प्रिशासन भी अलर्ट रहा सहारनपूर में प्रथम चरण के नगर निकाय चुनाव प्रचार के आजंतिम दिन सहारनपूर पहुचे सपा के राष्ट्री अध्यक्ष अखिलेश यादव ने भारतिय जनिता पार्टी और मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ पर जमकर हमला बोला उनके साथ आजाद समाच पार्टी के नेता चंदरशिकर आजाद ने भी भारतिय जनिता पार्टी पर जमकर हमला बोला सहारनपूर में अखलेश यादव ने रोड शो भी किया उसके बाद प्रेस कॉन्फरेंस मुनों ने कहा कि भारतिय जनता पार्टी विकास की बात नहीं करती है वो केवल तमंची की बात करती है हर बात मेवे तमंची का जिक्र कर देते हैं या फिर हिंदू मुस्लिम की बात करते है दोनों ही नेताओं ने कहा कि सहारनपूर से गटबंदन के प्रतियाशी नूर हसन मलिक को भारी मतों से जीताएं और वह सहारनपूर का विकास करेंगे स्मार्ट सिटी को स्मार्ट सिटी बनाएंगी प्रेस वारता के बाद अखिलेश यादव पहुंचे पूर्व विधायक संजे गर्ग से मिलने उनके घर पर जो स्मार्ट सिटी है के वन नाम के लिए है स्मार्ट सिटी में मानक क्या है और किन मानकों पर काम होगा पबलिक ट्रांस्पोर्ट बहतर हो सडके अच्छी हो ट्रैफिक जाम न लगे स्वास सिवाएं बहतर हो सिख्षा प्रिबस्ता बहतर हो बिजली बिना रुके आए बिजली बिजली की दरें कम हो महगाई पे नियंतर हो ये तमाम काम स्मार्ट सिटी में होने है लेकिन मुझे ये जानना है जनता से और सरकार से क्या जनता को सुविधा मिली